अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम आपके लिए कोई रेसिपी नहीं लेकर आए, लेकिन आज कुछ गेस्ट आए हुए हैं हमारे घर पर तो हम उनके लिए कुछ डिशेस बना रहे हैं और हमने सब डिशेस की रेसिपीज़ आपको दी हुई है, लेकिन हाँ आज हम आपको छोटा सा व्लॉग ही बना कर देंगे कि हमने एक घंटे में किस तरीके से सारी डिशेस की तैयारी की, यानी सारी रेसिपीज़ बनाई। तो चलिए फिर हम आज आपको बताएँगे कि हमने आज क्या क्या बनाया है। तो सबसे पहले हमने आपको जो मटन बताया बताया है वो डेढ़ के जी मटन था तो वो हमने बिरयानी के लिए रखा था और ये जो मटन है ये वन के जी है तो ये इसका हम को, कोरमा बनाएँगे। अब जो है बिरयानी की तैयारी हम कर रहे हैं, हमने मटन को वॉश कर लिया है अच्छी तरीके से और साफ़ भी कर लिया, साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर हमने प्याज लिए, चार से पाँच मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे और प्याज को हम ब्राउन कर लेंगे। और हमने इससे पहले आपको वाइट बिरयानी की रेसिपी भी दी हुई है, हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस बिरयानी की रेसिपी की लिंक दे देंगे। हम यहाँ पर आपको थोड़ा मोटा मोटा ही बताएँगे, हम डिटेल में आपको रेसिपी नहीं देंगे। और हमने जो मिल्क बताया वो चार लीटर मिल्क है, क्योंकि हम मलाई केक भी बनाएँगे और ब्रेड की बासुंदी भी बनाएँगे। उसके लिए हमने मिल्क पकने के लिए रख दिया ताकि जो मिल्क है अच्छी तरीके से पक जाए। यानी हमें मिल्क को आधा करना है, जितना है मिल्क तो मतलब चार लीटर है तो दो लीटर तक के हम, दो लीटर होने तक के हमें पकने देना है। इसलिए हमने मिल्क को पहले ही पकने के लिए रख दिया, क्योंकि पकने के लिए काफ़ी टाइम लगता है। अब यहाँ पर हम बिरयानी के मटन में सारे मसाले मिलाएँगे। तो मसाले में हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया और फिर जो हमने प्याज ब्राउन की है वो हम इसमें डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे और इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे और फिर हम इसमें शाह ज़ीरा डालेंगे। शाह ज़ीरा भी हम यहाँ पर टू टीस्पून या थ्री टीस्पून यूज़ करेंगे और फिर हमारा जो ज़ीरा होता है वो यूज़ करेंगे। इस तरीके से हम सारे गरम मसाले यूज़ करेंगे और हमने आपको ये जो वाइट बिरयानी है इसकी डिटेल में रेसिपी दी हुई है तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी रेसिपी की लिंक दे देंगे और एंड स्क्रीन में भी प्लेलिस्ट लगा लेंगे, आप वहाँ पर जाके चेक कर लेना। ये जितनी भी रेसिपीज़ है तो हम आपको थोड़ी थोड़ी बताएँगे, लेकिन इन सारी रेसिपीज़ की हमने डिटेल में रेसिपीज़ पूरी दी हुई है तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस, इन सारी रेसिपीज़ की लिंक भी दे देंगे और एंड स्क्रीन में प्लेलिस्ट भी लगा लेंगे तो आप वहाँ पर जाके देख लेना। अब यहाँ पर हम काली मिर्च लेंगे वन टीस्पून और यहाँ पर तेज पत्ता लेंगे और फिर हम यहाँ पर जो दालचीनी होती है यानी कलमी होती है वो लेंगे। हम यहाँ पर डेढ़ किलो की बिरयानी बना रहे हैं, यानी डेढ़ किलो मटन तो हम डेढ़ किलो इसमें राइस यूज़ करेंगे। और इस तरीके से हम इसमें सारे मसाले डाल देंगे, फिर हम इसमें समार डालेंगे। और इसमें पुदीना हो तो पुदीने से तो बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन हमारे यहाँ पर है ना तो हर हमेशा पुदीना अवेलेबल नहीं होता और बाज़ार में भी नहीं मिलता क्योंकि हमारा बहुत ज़्यादा बड़ा शहर नहीं है, इसलिए हमारे यहाँ सिर्फ संडे के संडे ही पुदीना मिलता है। और ऐसे कुछ इमरजेंसी में मेहमान आ गए या फिर कुछ हुआ तो हमें बगैर पुदीने के ही बिरयानी बनानी पड़ती है, लेकिन अगर आपके पास में पुदीना हो तो पुदीने से बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। अब यहाँ पर फिर हमने दही भी यूज़ की, आधा लीटर हमने दही यूज़ की इसमें। और इन सारे मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और इसमें नमक भी डालेंगे और तली हुई प्याज डालेंगे। जो हमने तली हुई प्याज करके रखी है ना तो हमने आधे से ज़्यादा यूज़ कर ली, सिर्फ़ थोड़ी सी हमने सर्विंग के लिए इसमें से प्याज रखी हुई। इस तरीके से हम सारी बिरयानी का मसाला लगा लेंगे और लगाने के बाद में हम इसे एक से डेढ़ घंटा छोड़ देंगे। अगर आपके पास में टाइम हो तो दो से तीन घंटे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन हमारे पास में बिल्कुल भी टाइम नहीं था। एकदम हमें इमरजेंसी में ही ये सारी चीज़ों की तैयारी करना पड़ा तो हमने इसे पकने के लिए रख दिया था। हमने इसे थोड़ी देर भी इसमें मसालों के साथ में मटन को नहीं रखा। अब यहाँ पर जब तक बिरयानी का मटन गलता है तब तक हम देखेंगे। हमने यहाँ पे मलाई केक बनाकर रेडी कर लिया है और मलाई केक की रेसिपी हमने डिटेल में दी हुई है। हमने मैंगो मलाई केक की भी रेसिपी दी, सादे मलाई केक की भी रेसिपी दी हुई है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना, वहाँ पे इसकी लिंक दे देंगे। अब यहाँ पर जो है हम कौरमे की तैयारी कर रहे हैं। कौरमे के लिए हमने गैस पर कुकर चढ़ा दिया और उसमें हमने तीन से चार प्याज ब्राउन किए और उसमें मटन को अच्छी तरीके से वॉश कर लिया और मटन डाल देंगे और हल्दी और नमक डाल देंगे और थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। और फिर हम इसे इस कुकर को भी ढक्कन लगा देंगे और गलने देंगे। जब तक कि ये कौरमे का भी जो गोश्त है वो गलता है तब तक कि हमने मलाई केक बनाकर रेडी कर लिया। उसमें हमने शेप दे दिया है ताकि जो हमने मलाई बनाकर रेडी कर ली है ना तो वो इसमें डालेंगे। अब यहाँ पर हमने काजू भी ग्रेट किया और बादाम भी ग्रेट किया और यहाँ पे मलाई बनाकर रख दी हमने। तो हम यहाँ पर आधी मलाई डालेंगे क्योंकि आधी जो मिल्क है पका हुआ तो हम इसकी बासुंदी बनाएँगे, ब्रेड की बासुंदी। इस तरीके से जो हमने केक बना कर रखा है उसमें सारी मलाई डाल देंगे। यानी जितनी ये केक अपने आप में अब्जॉर्ब कर लेता है, यानी सोक कर लेता है, उतनी हमें मलाई इसमें यूज़ करना है। फिर हम इसे फिंगर से टच करके देखेंगे कि ये सॉफ्ट हुआ कि नहीं हुआ। जितना हमें सॉफ्ट चाहिए हम उतनी मलाई इसमें इस्तेमाल करेंगे। यानी हमने लगभग इसमें दो लीटर मिल्क की मलाई यूज़ की है। हमने दो लीटर मिल्क अच्छी तरीके से पकाया, इतना पकाया कि वो मिल्क एक लीटर तक के हो जाए। अब यहाँ पर हमने ये केक में मलाई यूज़ कर ली है। अब यहाँ पर हम ऊपर से हमें जो भी नट्स पसंद हो, जो भी हमें पसंद हो, हम इस पे यूज़ कर सकते हैं। हम कोकोनट भी यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा पिस्ते भी यूज़ कर सकते हैं, अखरोट भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल हमारे पास में काजू और बादाम था तो हमने उसे क्रश कर लिया था और अब इस पर हम अच्छे से डेकोरेट कर देंगे। इस तरीके से हम डेकोरेट कर सकते हैं। और गाइस यकीन मानिए ये जो मलाई केक है इतना टेस्टी बनता है कि आप इसे एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाना पसंद करेंगे। लेकिन हमने डिटेल में आपको रेसिपी इसलिए नहीं बताई कि हमने आपको हमारे चैनल पर दो से तीन बार मलाई केक की रेसिपी दी हुई है, यानी हर फ्लेवर में मलाई केक की रेसिपी दी हुई है। आप जो है प्लेलिस्ट चेक कर लेना, उसमें आपको ये रेसिपी मिल जाएँगी। और हमने ब्रेड की बासुंदी की भी रेसिपी दी हुई, इसलिए आपको डिटेल में रेसिपी नहीं दी। अगर आपको ये सारी रेसिपी हम डिटेल में देते तो एक तो हमने दी हुई है और दूसरी तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए हमने आपको थोड़ा मोटा मोटा बता दिया। और जो ये मिल्क पक रहा था तो ये ब्रेड की बासुंदी बन रही थी तो इसलिए हमने उसमें ब्रेड क्रश करके डाल दिया। अब देखिएगा इस हमने जो कौरमा बनाया था, अगर आपको कौरमे की रेसिपी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए तो हम आपको कौरमे की रेसिपी देंगे। और यकीन मानिए, कौरमा इतना ज़बरदस्त बना था और जितने भी गेस्ट आए हुए थे सभी को ये कौरमा बहुत पसंद आया।
और जो कौरमे की रेसिपी है, हम डिटेल में शूट नहीं कर पाए क्योंकि अचानक ही जो गेस्ट आए हुए थे और हमें पकाने की कुछ ज़्यादा ही गड़बड़ थी तो हमने सिर्फ छोटी छोटी क्लिप्स शूट कर ली थी और उसी का आज हमने वीडियो आपको दे दिया क्योंकि हमने सारी रेसिपीज़ तो आपको दी हुई है, इसलिए हमें डिटेल में रेसिपी देने की ज़रूरत नहीं सी, ज़रूरत नहीं थी। और हमने आपको बताना भी था कि इन सारी रेसिपीज़ की जो लिंक है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और इन सारी चीज़ों का हमने वीडियो बना लिया है। अब यहाँ पर कौरमा तो हमने बनाकर रेडी कर लिया था, लेकिन गेस्ट को आने को टाइम था तो इसलिए हमें जो बिरयानी को दम देना था तो वो हम थोड़ा लेट देने लेट देना चाह रहे थे, क्योंकि बिरयानी गरम गरम ही अच्छी लगती है। अगर हमने ठंडी बना कर रख दी तो बिरयानी का जो टेस्ट है वो भी नहीं आता और बिरयानी जो है, बिरयानी मतलब कि गरम गरम ही खाई जाती है। तो इसलिए हमने ये जो बिरयानी है थोड़ा टाइम से बनाया, यानी गेस्ट आने के टाइम पर बनाया था। अब जो बिरयानी का जो मसाला था, यानी गोश्त और जो सारे मसाले थे वो तो अच्छी तरीके से गल चुके थे। अब हम जो राइस है, राइस को अच्छी तरीके से बॉईल कर लेंगे और बॉईल करके छान लेंगे और बिरयानी को दम दे देंगे। ये जो वाइट बिरयानी है, इसकी भी रेसिपी हमने आपको दी हुई है, आप जाकर चेक कर लेना हमारे चैनल पर। और यहाँ पर हमने वन के जी फ़िश को भी फ्राई करना था और हमने फ़िश को मसाले लगा के रख दिए थे और फ़िश की भी, ये फ्राई फ़िश की भी रेसिपी हमने आपको डिटेल में दी हुई, वो भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना, हम उसकी भी लिंक दे देंगे। अब यहाँ पर जो है बिरयानी को हमने दम दे दिया था और बिरयानी अच्छी तरीके से पक चुकी थी, लेकिन हमने आपको बताया नहीं क्योंकि हम, हमें इतना टाइम ही नहीं मिला कि सारी चीज़ें जो बनने के बाद में जब हमने सर्व किया तो वो आपको बता सकें। क्योंकि ये जो हमारे घर गेस्ट आए हुए थे तो ये अचानक ही आए हुए थे और हमें एक से डेढ़ घंटे से दो घंटे में ये सारी तैयारी करनी थी, तो ये पॉसिबल ही नहीं हुआ कि सारी रेसिपीज़ की जो शूट है आपको, यानी जो वीडियो आपको डिटेल में दे सके। लेकिन हमने कोशिश की आपको बताने की। I hope आपको हमारी कोशिश पसंद आए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। साइड में बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। अल्लाह हाफिज़।